गुरु भगवान के शुक्राने हैं। चलिए आगे चलते हैं गीता में। अठारहवें अध्याय का पहला श्लोक। अर्जुन ने पूछा कि मैं संन्यास और त्याग के तत्व को पृथक पृथक जानना चाहता हूँ, क्योंकि भगवान ने शुरू में ही कहा था जब अर्जुन धनुष अपना छोड़कर रथ के नीचे के भाग में बैठ गया कि मैं युद्ध नहीं करूँगा, तो भगवान ने हंसते हुए से इंडिकेट किया था, न तो तू संन्यासी है न तो त्यागी है। अब अर्जुन को वो बात याद आ रही है तो पूछता है आप संन्यास और त्याग के तत्व को अलग-अलग बताइए, क्योंकि जब मैंने कहा कि मैं ये सब युद्ध छोड़ कर के जंगल जाना चाहता हूँ तो आपने कहा ऐसे संन्यास को मैं नहीं मानता। तो फिर संन्यास क्या होता है? छोड़कर जाना ही तो संन्यास है, और त्याग क्या है? छोड़ देना त्याग है। तो इन दोनों में कुछ अलग है क्या, कुछ फर्क है क्या? तो भगवान कहते हैं हाँ फर्क है, समझो। श्री भगवान बोले, दूसरा श्लोक है, कितने ही पंडित जन तो काम्य कर्मों के त्याग को संन्यास समझते हैं। संन्यास और त्याग का मुझे छोटा सा व्याख्या में समझ में अभी याद आ गया, वो आपको बता देता हूँ। प्रकृति की चीज़ सर्वथा प्रकृति में देना यानी छोड़ देना, प्रकृति की चीज़ प्रकृति में छोड़ देना और विवेक द्वारा प्रकृति से अपना सर्वथा संबंध विच्छेद कर लेने का नाम संन्यास है। और प्रकृति से जो भी बाहर जो कुछ मिला है वो सब छोड़ देना और विवेक द्वारा, अर्थात मैं यह शरीर नहीं हूँ, ये शरीर भी तो प्रकृति है, इसको भी छोड़ देना, ये संन्यास है। तो प्रश्न उठता है इसको कैसे छोड़ देंगे? इसको छोड़ देंगे विवेक के द्वारा। मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये विवेक है। इसमें करना ऐसे नहीं होता कि शरीर को छोड़ देना का तात्पर्य आप पूछने लगे क्या होता है क्या होता है। सिर्फ इतना ही होता है कि याद रहता है उस व्यक्ति को कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ। भूख लग रही है तो शरीर को, प्यास लग रही है तो शरीर को जल दे दो, भूख लग रही है भोजन दे दो, कपड़ा पहनाना है, ठंड लग रही है तो कपड़ा और पहना दो, और पहना दो। इसको ठंड लग रही है शरीर को, मुझे नहीं लग रही, मैं तो आत्मा हूँ। तो ये विवेक है, ये विवेक है। छोड़ देना और पकड़ लेना इसमें कुछ नहीं होता, ये विवेक है, मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ। एक सोच है जो सही है, सच है। मरने के बाद शरीर यहीं पड़ा रह जाता है और आत्मा निकलकर परमात्मा में विलीन हो जाता है। कोई कहते हैं जीवात्मा, कोई कहते हैं जीव, कोई कहते हैं आत्मा, तो इसमें भेद कुछ नहीं है, श-, शब्दों का हेर फेर है। तो आप ज़्यादा शब्दों के जाल में मत फंसिए।
सिर्फ इतना है कि एक चेतन तत्व निकल करके परमात्मा तत्व में विलीन हो जाता है और जड़ शरीर यहाँ पड़ा रहता है। ऐसे समझ लीजिए दो भाग हो गए, एक जड़ और एक चेतन। जड़ ये शरीर और चेतन परमात्मा, दो। अब वही चेतन का अंश मौजूद था शरीर में, तो शरीर चल फिर रहा था, हंस बोल रहा था, खा रहा था, जी रहा था। वो चेतन निकल गया तो शरीर जड़ हो गया, जड़ पड़ा हो, पड़ा रह गया, पड़ा है अब। तो हमारे गुरुजी एक बात कहा करते थे, एक दिन ये शरीर मेरे को छोड़ जाएगा। तो ये बात मैं सोचा करता था, ऐसे कैसे कहते हैं, क्या मतलब है इनका, एक दिन ये शरीर मेरे को छोड़ जाएगा। मिसाल इसकी लेते थे, जैसे सांप अपनी केचली को छोड़ता हुआ चला जाता है, केचली निकल जाती है पीछे, केचली उसकी स्किन को कहते हैं, जो स्किन आपने कभी सपेरों के पास देखी होगी, वो बेचते हैं उसको, एंटीसेप्टिक होती है जो, अर्थात जहाँ आप रख देते हैं वहाँ जर्म्स नहीं व्यापते। कपड़ों के अलमारी में आप रख दीजिए तो उसमें जर्म्स नहीं आएंगे, कपड़ों को काटेंगे नहीं, जो कपड़े कपड़े कट जाते हैं लोगों के तो वो नहीं कटेंगे। तो केचली जो होती है वो एंटीसेप्टिक होती है, तो वो उतार देता है और आगे बढ़ जाता है। इसी प्रकार गुरु ने कहा कि एक दिन ये शरीर मेरे को छोड़ जाएगा और मैं इससे अलग आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाऊंगा। इस समझ की बात है, कैसे होगा, क्या होगा, प्रैक्टिकल, इस सब चक्कर में मत पड़िए, बस बात को समझ लेना है। इसको इसको कहा विवेक। ये सब्जेक्ट है एक प्रकार से, इट्स नॉट एन ऑब्जेक्ट, दिखा नहीं सकते इसको, इस सब्जेक्ट है, ज्ञान है, ये समझ खोलता है हमारी। शरीर भाव में लोग पड़े रहते हैं अपना दिन भर, वो कल कोई पार्टी है तो आज दिन भर अपना वो कराते रहेंगे। अब आप समझ लीजिए क्या कराते रहेंगे, जहाँ भी जाते हैं क्या बोलते हैं उसको, ब्यूटी पार्लर, वहाँ जा कर के सब कराते रहते हैं। वो क्या था, वो prince of Charles, Charles prince, sorry किसी का नाम नहीं लेना चाहिए, बस एक आइडिया देना चाहता था आपको कि एक देश का एक एक राजकुमार, अभी तो राजा लोग नहीं रहे पर राजकुमार अभी भी चल रहे हैं, सो कॉल्ड चल रहे हैं थोड़े थोड़े जहाँ भी हैं। तो उस देश का जो राजकुमार था वो उसका मिलियन ऑफ डॉलर खर्च होता था अपने मेकअप का पूरे साल में, पूरे साल का मेकअप का उसका खर्चा, मेल पर्सन जेंट्स, कई हजार डॉलर खर्च होते थे उसके। तो अब है, लोगों को शौक होता है, कोई नहीं। तो इसको कहते हैं देह भाव, देह भाव, जीव भाव, बॉडी कॉन्शियसनेस, शरीर, अपने को शरीर मानना। तो प्रकृति की चीज़ सर्वथा प्रकृति में देना, छोड़ देना और विवेक द्वारा प्रकृति से अपना सर्वथा संबंध विच्छेद कर लेने का नाम संन्यास है। मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये संन्यास हो गया। घर परिवार मेरा कुछ भी नहीं है, यहाँ पर दुनिया में मेरा कुछ भी नहीं है।
ये संन्यास हो गया, ऐसा मान लेना। आप छोड़कर जाएं न जाएं, मान लिया, संन्यास हो गया। अब उसको पकड़ के रहना है, ऐसा नहीं कि फिर कल को फिर घर मेरा, परिवार मेरा, चीज़ मेरी, ये मेरा, वो मेरा, नहीं। छोड़ दिया तो छोड़ दिया, अंदर से, अंदर का त्याग है, बाहर का नहीं। भगवान ने कहा बाहर के त्याग को मैं नहीं मानता। अग्नि का त्याग करने वाला संन्यासी नहीं है, घर छोड़कर चले जाने वाला संन्यासी नहीं है, अगर उसने अंदर से त्याग नहीं किया तो। त्याग क्या है? कर्म और फल की आसक्ति को छोड़ने का नाम त्याग है। कर्म और फल की आसक्ति, कर्म में कर्तापना, मैं करता हूं, इसको छोड़ देना, और फल की आसक्ति को छोड़ देना, ये वास्तविक त्याग है। मैं नहीं करता हूं, परमात्मा की शक्ति से सब कार्य हो रहे हैं, शरीर सेवा के लिए मिला है, सेवा कर रहा है, ये त्याग है। तो जो कर्म और फल में आसक्त नहीं होता, जो कर्म और फल उसके फल में आसक्त नहीं होता, मैंने किया मुझे ये फल मिले, ये भाव नहीं होता, वह योगारूढ़ हो जाता है। भगवान ने कहा उसका मेरे से योग लग जाता है, क्योंकि न तो कर्तापना है उसके अंदर, न फल में कोई आसक्ति है, सेवा हो रही है, मैं भगवान का हूँ, भगवान मेरे हैं, ये उसका पक्का है, सेवा हो रही है शरीर से। तो भगवान ने कहा वो मुक्त है। दूसरा श्लोक, कितने ही पंडित जन तो काम्य कर्मों के त्याग को संन्यास समझते हैं तथा दूसरे विचार कुशल पुरुष सब कर्मों के फल के त्याग को त्याग कहते हैं। काम्य कर्म क्या है? स्त्री, पुत्र और धन आदि प्रिय वस्तुओं की प्राप्ति के लिए तथा रोग संकट आदि की निवृत्ति के लिए जो यज्ञ, दान, तप और उपासना आदि कर्म किए जाते हैं, उनका नाम काम्य कर्म है। काम्य कर्म मतलब सकाम कर्म। सकाम कर्म अपने फायदे के लिए अपनी स्त्री, पुत्र, धन, मकान, मान सम्मान आदि प्रिय वस्तुओं की प्राप्ति के लिए और रोग संकट आदि की निवृत्ति के लिए जो यज्ञ, दान, तप इत्यादि किए जाते हैं, उपासना की जाती है, भक्ति की जाती है, मुझे ये मिले वो मिले। जैसे मान लीजिए हमारा मन हुआ वृंदावन गए हैं, कन्हैया आपको लेकर आए अपने साथ, तो हमने किसी शॉप पर अच्छे से कन्हैया पसंद किए, पेमेंट किया, लेकर के आए, हम बाल गोपाल लाए हैं, गुरु जी को दिखाया, यमुना स्नान कराया, करा करो करके कपड़े वस्त्र इत्यादि पहना कर और अपने घर लाए, हम कन्हैया को लाए। ये हुआ निष्काम कर्म। सकाम कर्म क्या है? वृंदावन गए, कन्हैया को ले चलो, अब इनको घर पे प्रतिष्ठित करने से फायदा होगा।
ये हुआ सकाम कर्म। फायदा तो होगा, लेकिन जब नुकसान होगा तब कैसे करोगे? कोई बता रही थी हमने कन्हैया को उठा के स्टोर में डाल दिया है, क्योंकि अब पहले जब हम लाए थे तो बड़े फायदे होते थे, अब फायदे नहीं होते तो हमने उनको स्टोर में डाल दिया है। ऐसे लोग होते हैं। तो भगवान की उपासना फायदे के लिए नहीं की जाती, अपने लिए की जाती है कि मेरी मुक्ति होगी, हम भगवान से मिलकर एक हो जाएंगे, हम मुक्त हो जाएंगे, इसके लिए उपासना होती है। शरीर की तो देखिए प्रारब्ध है, कितना मिलना है, कब मिलना है, मिलता रहा, ठीक है, आप कन्हैया ले आए, कुछ भाग्य खुल गया और ज़्यादा कुछ आपका बढ़ गया, है ना, चाहे वो मान सम्मान है, चाहे पैसा है, चाहे मकान है, चाहे दुकान है, चाहे व्यापार है, चाहे नौकरी है, फ़ायदा बढ़ गया, उसके बाद फिर घट गया, जैसे थे आप वैसे हो गए, तो उसमें कन्हैया ने क्या करा? तो ये जो लोग करते हैं ये, ये मतलब इनका फिर आचरण ठीक नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। भगवान तो भगवान है, इस सारे संसार के स्वामी हैं। तो कई विद्वान काम्य कर्मों के त्याग को संन्यास कहते हैं, सकाम कर्म के त्याग को संन्यास कहते हैं। कर्म करो निष्काम, अर्थात सबके हित के लिए, सबके फायदे के लिए सेवा करते हैं, उसमें हमारा भी हो जाता है भाई, अपना खाना है, कपड़ा पहनना है, घर में रहना है, ये भी हो जाता है साथ में। पर शरीर ठीक नहीं रहेगा तो कैसे करेंगे सेवा? तो शरीर को स्वस्थ रखते हैं, एक्सरसाइज है, प्राणायाम है, व्यायाम है, ये सब करते हैं शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, ताकि सबकी सेवा कर सके अच्छे से। ये भाव है। मैं स्वस्थ रहूं, मैं खाऊं, मैं जीऊं, मैं हेल्दी हो जाऊं, मैं ये, मैं वो, मैं, मुझे मिले, मैं, ये सब सकाम कर्म है और ये दुख देने वाला है। प्रेम करण निष्काम निर्मल, नाम ले घनश्याम का। हम जो भी कर्म करें निष्काम कर्म करें और भगवान का नाम लेते रहें। हे अर्जुन, तू कर्म कर और सब समय में मेरा स्मरण कर। भगवान को याद रखें और शरीर से सेवा होने दें। तो जो अपने फायदे के लिए कर्म किए जाते हैं वो सकाम कर्म है, उनका त्याग करने का नाम संन्यास है। कुछ मनीषी लोग, कुछ विद्वान लोग ऐसे कहते हैं। कई विद्वान कहते हैं कि संपूर्ण कर्मों में जो फल की इच्छा है उसका त्याग करने का नाम त्याग है। दूसरा साथ के साथ बता दिया त्याग क्या है, कर्म के फल का त्याग कर दो, कर्म के फल की जो इच्छा है उसका त्याग कर दो, वो त्याग हो गया।
कई विद्वान ऐसा कहते हैं कि संपूर्ण कर्मों को छोड़ देना चाहिए, छोड़ करके संन्यास ले लेना चाहिए, वही त्याग है। क्यों? क्योंकि सब कर्मों में दोष है, जैसे अग्नि में धुआँ, आग जलाओ तो धुआँ होता है, तो ऐसे ही सब कर्मों में दोष है। आप कहेंगे आजकल तो गैस जलाते हैं उसमें तो धुआँ नहीं होता, उसमें भी होता है धुआँ, काला काला हो जाता है बर्तन, कभी आप देखना आपकी छत काली पड़ जाती है थोड़े टाइम बाद, वो कहाँ से, तो धुआँ तो है उसमें भी, उसमें भी धुआँ है। कभी आप गैस को ऑन करके देखना तो जो लपट निकल रही होगी उसमें थोड़ा सा धुआँ दिखाई देगा आपको। तो कुछ विद्वान ऐसा कहते हैं कि कर्मों को छोड़ देना चाहिए क्योंकि वो दोष होता है उनमें। खैर भगवान तो बात बता रहे हैं, ऐसे ऐसे विद्वान लोग कहते हैं। कुछ विद्वान कहते हैं कि सब कर्मों का भले त्याग कर दो, ऐसे दूसरे सब कर्मों का भले त्याग कर दो, परंतु यज्ञ, दान और तप इनका त्याग नहीं करना चाहिए। भले और बाकी सकाम कर्म है, ये कर्म है, वो कर्म है, उनको छोड़ दो, पर यज्ञ, यज्ञार्थ जीवन, दान और तप, तपस्या जो हम कर रहे हैं जिससे भगवान मिलते हैं, उसको नहीं छोड़ना चाहिए। सब कुछ छोड़कर जंगल चले गए तो क्या भगवान मिल जाएंगे? क्या भगवान जंगल में रहते हैं क्या? घरों में नहीं रहते भगवान? मंदिर में नहीं रहते भगवान? आश्रमों में, तीर्थों पर, हमारे आपके शहर में भगवान नहीं रहते? क्या भगवान खाली एक ही शहर में किसी एक तीर्थ पर रहते हैं क्या? राम जी अयोध्या में रहते हैं, कृष्ण जी वृंदावन में और द्वारका में रहते हैं, जहाँ भी मथुरा, वृंदावन, द्वारका, जहाँ जहाँ वो रहे वहाँ रहते हैं। ऐसे थोड़ी होता है। भगवान कृष्ण के तो मंदिर देखिए, आज भी मैंने एक फोटो डाली, बारह हजार फीट की ऊंचाई पर यूला कांडा नाम का एक, एक गांव है यूला, उसके ऊपर बारह किलोमीटर की ट्रैकिंग है जिस पे कोई मतलब सड़क नहीं बनी हुई है, पगडंडी जाती है, उस पर यात्री लोग जाते हैं, बहुत कम जाते हैं। जन्माष्टमी पर वहाँ उत्सव होता है। बारह हजार फीट की ऊंचाई पर भगवान कृष्ण का एक मंदिर, मंदिर किसी राजा ने बनवाया था। अब वहाँ साल भर, सारे साल लोग नहीं जा पाते, बड़ी बर्फ़ ही बर्फ़ होती है। तो जब वो खुलता है जन्माष्टमी पर, तब वहाँ बर्फ़ पिघल चुकी होती है। तो एक उन्होंने वहाँ एक बीच में, क्योंकि लेक है सारे में, लेक के बीच में वो मंदिर है, वो लेक जम जाती है सर्दियों में, बर्फ़ ही बर्फ़ हो जाती है सारे में। तो वहाँ लोग अगस्त में जन्माष्टमी के दिन जाते हैं, वहाँ मेला लगता है। बारह हज़ार फीट की ऊंचाई पर, सोचिए। और बारह किलोमीटर का ट्रैक है नीचे यूला गांव से बारह किलोमीटर ऊपर, और ढाई किलोमीटर की तो बड़ी स्टीप चढ़ाई है, वहाँ सड़क नाम की कोई चीज़ नहीं है, पगडंडी सी बनी हुई है बस, पतली पतली। और ऐसे करके जब अचानक ऊपर पहुँचते हैं तो देखते हैं वो सामने मंदिर है, बहुत ही सुंदर दृश्य है। तो ये सब तप हैं, भगवान कह रहे हैं तप नहीं छोड़ना चाहिए, तपस्याएं नहीं छोड़नी चाहिए।
अब कर्म की व्याख्या में कहते हैं कर्म पांच प्रकार के होते हैं। पहला है नित्य कर्म। नित्य कर्म जो दैनिक हमारे कर्म होते हैं, रोज के हमारे कर्म होते हैं, उसमें भी संध्या, गायत्री इत्यादि सुबह और शाम भगवान का पूजन है, उसके बाद दिन भर के हमारे कर्म हैं, ये सब नित्य कर्म है। शास्त्र के अनुसार कायदे से जो सही सही बताए गए हैं। फिर दूसरे आते हैं नैमित्तिक कर्म। नित्य नैमित्तिक कर्म आप सुनते आए होंगे अब तक। तो नित्य कर्म कौन से हैं? जो दिन प्रतिदिन के जो हमारे कर्म होते हैं रोज वाले, वो कर्म है, उनमें पूजा पाठ भी आता है, नित्य कर्म है। नैमित्तिक कर्म देश काल परिस्थिति आदि किसी निमित्त को लेकर किए जाते हैं। जैसे प्रयाग जाएंगे, हरिद्वार जाएंगे, वृंदावन जाएंगे, तो सबसे पहले तो गंगा स्नान, यमुना स्नान, जो भी नदी जहाँ पर है, जबलपुर जाएंगे तो नर्मदा नदी है, और मनाली की साइड जाएंगे तो व्यास नदी है, तो उसमें स्नान करते हैं लोग, अपने को शुद्ध करते हैं। नैमिषारण्य तीर्थ है, पुष्कर है, तो तीर्थ रुद्रप्रयाग है, देवप्रयाग है, ये सब प्रयाग में, प्रयाग में कई प्रयाग आते हैं। काशी प्रयाग है, सर जाकर शास्त्र विहित कर्म करते हैं, दान इत्यादि देते हैं और स्नान इत्यादि करते हैं। ये देशकृत कर्म होते हैं, उस देश में जाकर करते हैं। फिर नैमित्तिक कर्म में दूसरे आते हैं, जैसे एकादशी है, आज देश काल परिस्थिति के अनुसार है ना, नैमित्तिक किसी निमित्त के कारण, निमित्त देश भी हो सकता है, देश मतलब जगह, वहाँ जगह जाकर हमने वहाँ कर्म किए, पूजा पाठ करी, हवन कराया, स्नान किया, दान किया, ये सब। फिर एकादशी है, पूर्णिमा है, आज कौन सा दिन है, है ना, दिन के हिसाब से नैमित्तिक कर्म। पूर्णिमा है, अमावस्या है, ग्रहण पड़ रहा है, होली है, दीपावली है, अक्षय तृतीया है, है ना, कार्तिक मास है, इनमें जो शास्त्रवेद कर्म किए जाते हैं वो सब नैमित्तिक कर्म कहलाते हैं। फिर पुत्र के उत्पन्न होने पर किसी निमित्त के कारण है ना, कि निमित्त मतलब कोई कोई वजह, किसी कारण की वजह, वजह के हिसाब से पुत्र के उत्पन्न होने पर, पुत्री के विवाह होने पर, कोई और संस्कार होने पर, कोई भी संस्कार जो होते हैं तो उसमें संत महात्माओं का सत्संग मिलने पर, संत महात्माओं का सत्संग, हवन इत्यादि कराने पर।
जो शास्त्र वेद कर्म किए जाते हैं उनको नैमित्तिक कर्म कहते हैं। संत महात्मा आएंगे, गुरुजी आएंगे तो सत्संग का आयोजन होता है, खूब अच्छा खासा भंडारा लगता है, खूब अच्छे तरह से तैयारियां होकर के सत्संग होता है, मन लगता है उसमें, है ना। ऐसी स्टेज पे बैठे हों गुरुजी, खाली स्टेज पे, तो उतना मज़ा नहीं आएगा। और सजावट हो थोड़ी तो आंखें जो है ना ऐसे चिक चिक चकाचौंध, आंखें फाड़ फाड़ के देखेंगे कितना सुंदर दृश्य है, फोटो खींचेंगे। अब वहाँ गुरुजी अकेले बैठे हैं स्टेज पर, कुछ नहीं है, बिल्कुल खाली पड़ा है स्टेज और कोई नहीं है वहाँ, और नीचे हम सब लोग बैठे हैं, तो सत्संग हो रहा है तो उतना मज़ा नहीं आएगा ना। अब गुरुजी भी सफ़ेद कपड़ों में बैठे हैं, सफ़ेद कुर्ता सफ़ेद पजामा, वो भी सादा सा मटमैला सा है, कल्पना में आ रहा होगा आपके, तो आपको पसंद भी नहीं आएगा, आप कहेंगे चलो है घूमने घूमने चलते हैं। और सजावट हो रही है, जगमग जगमग लाइटें हो रही हैं, और पीछे भगवान जी के श्री विग्रह हैं, ये हैं वो हैं, बढ़िया सोफ़ा चेयर लगे हैं, और ढोल बाजे और सिंथेसाइज़र और फलाना और म्यूज़िक और ये और वो, और खूब बढ़िया सा साउंड सिस्टम, और बैठने की जगह बढ़िया, चारों तरफ चकाचौंध, तो बड़ा मन लगता है। ये सब नैमित्तिक कर्म है। तीसरे आते हैं काम्य कर्म, सकाम कर्म। हमारा मान सम्मान हो जाए, हमको पैसा मिल जाए, हमारी प्रसिद्धि हो जाए, हमारे पुत्र हो जाए, बहुत सारा धन मिल जाए, हमारी मनचाही हो जाए, इष्ट की प्राप्ति हो जाए, हम जो चाहते हैं वो चीज़ मिल जाए, रोग की निवृत्ति हो जाए, हमारा दुख मिट जाए, ये सब काम्य कर्म है। आफत मिट जाए, कर्जा दूर हो जाए, इस तरह ये सब। और अनिष्ट की निवृत्ति, अनिष्ट कुछ भी बुरा हो रहा है हमारे साथ, उसकी निवृत्ति, वो हट जाए, ये काम्य कर्म। इसके लिए जो कर्म किए जाते हैं, शास्त्रीय अनुष्ठान किए जाते हैं, हवन यज्ञ जप इत्यादि किए जाते हैं, पूजा पाठ किए जाते हैं, वो सब काम्य कर्म कहलाते हैं। नौकरी किस लिए करने जाते हैं? पैसे के लिए, ये काम्य कर्म हो गया। नौकरी किस लिए जाते हैं? सेवा के लिए, ये निष्काम कर्म हो गया। पैसा जो मिलता है वो तो ठीक है, वो तो भाई जिएगा कैसे आदमी। पैसे के लिए जाते हैं? नहीं, सेवा के लिए जाते हैं। शब्दों में कितना फर्क है। वही कर्म सकाम हो गया, वही कर्म निष्काम हो गया। एक कर्म तुच्छ हो गया, एक कर्म महान हो गया। चौथे आते प्रायश्चित कर्म। हमसे जन्मों जन्मों भूल से, अज्ञान से, गलती से, जानबूझकर कुछ पाप कर्म हो जाते हैं।
है ना। गलती से भी हो जाते हैं, भूल से हो जाते हैं, ध्यान नहीं रहा, कुछ ऐसा हो गया, पैर पड़ गया कहीं, कोई चीज़ कोई चीज़ मर गई, कोई चीज़ नुकसान हो गया, गलती से हो जाते हैं, अनजाने में हो जाते हैं, भूल से हो जाते हैं, बिना जानकारी के हो जाते हैं। किसी को हमने कुछ बोल दिया, हमारा ध्यान नहीं गया, उसको बहुत हर्ट हो गया, उसका दिल दुख गया, पाप कर्म हो जाते हैं ना, गलतियां हो जाती हैं। तो इनको दूर करने के लिए प्रायश्चित कर्म होते हैं। तो ज्ञात अज्ञात, जाने में अनजाने में जो पाप कर्म किए जाते हैं उनको दूर करने के लिए कुछ उपाय हैं, प्रायश्चित कर्म कहलाते हैं। जाने में अनजाने में गलतियां हो गई, पाप हो गए, उनको दूर करने के लिए जो कर्म किए जाते हैं उनको प्रायश्चित कर्म कहते हैं। उसमें गंगा स्नान, एकादशी व्रत, नाम जप, सेवा, दान इत्यादि, ये जो शुभ कर्म किए जाते हैं ये प्रायश्चित कर्म कहलाते हैं। इनके द्वारा प्रायश्चित होता है। ऐसे आप समझते होंगे, मैं तो समझता हूँ इस बात को कि अगर मान लीजिए मेरे जीवन में कोई गलतियाँ रहीं, कुछ पाप हो गए मुझसे जाने अनजाने, कोई हर्ट हो गए लोग, क्योंकि मेरा सत्संग का काम रहा शुरू से, तो मैंने डांटा बहुत है लोगों को। अब तो ध्यान रखता हूँ, कोशिश करता हूँ कि डांटूँ नहीं, कुछ ऐसी बात नहीं कहूँ जो किसी को हर्ट हो जाए, कोशिश करता रहता हूँ, फिर भी गलती से निकल जाता हो तो मुझे नहीं मालूम। मैं क्षमा चाहूँगा उन लोगों से जो कभी मैंने कुछ कह दिया हो ऐसा, तो ऐसे हो जाता है हमसे, तो उसमें क्या होता है, कर्म बन जाते हैं। तो उसका प्रायश्चित है कि अब हम नम्रता से चलें, अब हम सबको दें, किसी गरीब को सहायता की ज़रूरत है तो उसके लिए हम कुछ कर सकें। देखिए कल का ही एक उदाहरण है, गुरुमा जो हैं वो पार्क में जाती हैं तो उन्होंने बताया वहाँ एक उनको एक जानकार व्यक्ति मिलते हैं, तो वो अपने कभी-कभी कुछ घटनाएं सुनाते रहते हैं। तो बोले कल की ये घटना है कि एक आदमी को मेडिकल कॉलेज में दिखा रहा होगा अपने बच्चे को, तो वो कुछ बच्चे के ब्लड टेस्ट करने के लिए बार-बार ब्लड उसका खींच रहे थे, वो बच्चे का ब्लड नहीं निकल पा रहा था, तो बहुत तकलीफ़ हो रही थी उसको। तो वो आदमी ज़ोर से चिल्लाया कि आप क्यों परेशान कर रहे हो मेरे बच्चे को। तो डॉक्टर ने उसका सिर जो है ऐसे कर दिया, उसका सिर जाके बराबर में शीशा लगा हुआ था, उसमें लगा, शीशा फूट गया। अब शीशा फूट गया तो डॉक्टर ने कहा इसने शीशा फोड़ दिया, और उसको जो लोकल पुलिस होती है वहाँ की, एक पुलिस होती है अलग से, गार्ड्स कह लीजिए, बुला करके उसको बंद करा दिया एक गाड़ी में, इसको थाने में बंद कराया हो।
अब गुस्सा आ गया उनको। अब वो आदमी रोए सो रोए, उसका बच्चा पड़ा है हॉस्पिटल में, उसको जो है पकड़ के ले जा रहे हैं थाने बंद करने के लिए। बताइए कोई तरीका है, आदमी कैसे होता है? तो ये जो व्यक्ति वहाँ मौजूद थे, इन्होंने इन्होंने जानते थे उनको, डॉक्टर को बड़ी रिक्वेस्ट करी कि मैं इस व्यक्ति को जानता हूँ, बहुत गरीब है, डॉक्टर साहब इसको छोड़ दीजिए प्लीज़। वो माने नहीं डॉक्टर, उन्होंने अपने सुपीरियर से कहा, सुपीरियर को ने सुनी सब बात, तो उन्होंने कहा चलो ठीक है, ये जानते हैं, जानकार हैं, तो चलो छोड़ देते हैं। और उस व्यक्ति को छोड़ा। तो सच में मेरा दिल दहल गया बात सुनकर कि कैसे कैसे लोग, बताइए कितना ज़ोर ज़ोर से रो रहा था वो आदमी कि मेरा बच्चा रह जा रहा है अस्पताल में और अकेला यहाँ वो और अकेला मैं, और मुझे ले जा रहे हैं थाने बंद कर दें, कब छोड़ेगी पुलिस, कितने रुपए खा जाएंगे, पैसा है नहीं, गरीब आदमी। अब गरीब आदमी पैसा कहाँ से लाए? कैसे कैसे अन्याय होते हैं दुनिया में। मतलब वो तो इतना अच्छा है कि सच में हम लोग सत्संग में लगे हैं। तो गुरु माँ ने उस आदमी से कहा कि भाई तुमने कितना बड़ा आज अच्छा काम किया है कि उस व्यक्ति को, एक गरीब आदमी को जिसके पास दस रुपये इलाज के नहीं है, उसको बंद करा रहे हैं थाने में, बताइए कहाँ से लाएगा वो हजारों रुपया छूटने के लिए? कितना अन्याय होता है दुनिया में, कितना पाप कर्म हो जाता है, उससे छुड़ाता है सत्संग। और व्यक्ति सत्संग सुनते हैं थोड़ा तो उन पर असर पड़ा इस बात का, तो उन्होंने ये अच्छा काम किया, कितना बढ़िया काम किया। मैं सच में, मैं तो हे नाथ हे नाथ हे नाथ ही करता रहा कि सच में कितना बड़ा काम है कि किसी एक बेचारे गरीब को जिसका बेटा छूटा या छोटा बच्चा छूट रहा है अस्पताल में, उसको बंद करने ले जा रहे हैं थाने, बताइए कोई समझ है, कोई बात है ये? ऐसे ऐसे पाप कर्म कर जाते हैं लोग। तो खैर वो छूट गया, फिर बड़ा अच्छा लगा, एक शांति मिली कि कैसी है दुनिया। तो ऐसे ऐसे कर्म लोग कर जाते हैं, इसका क्या प्रायश्चित होगा? अगर उसको जेल में बंद करा देते क्या प्रायश्चित होता फिर, सोच नहीं सकते। पांचवा आता है आवश्यक कर्तव्य कर्म। खेती, व्यापार, नौकरी इत्यादि जो लोग करते हैं, बिजनेस करते हैं, जीविका के लिए खाना पीना, सोना जागना आते शरीर के लिए जो किए जाते हैं उनको आवश्यक कर्तव्य कर्म कहते हैं। ये पांच, पांचवा हुआ। तो पांच प्रकार के कर्म होते हैं: नित्य कर्म, नैमित्तिक कर्म, काम्य कर्म, सकाम कर्म, प्रायश्चित कर्म और पांचवा आवश्यक कर्तव्य कर्म जो हम सब करते हैं रोज। तो गुरु भगवान के शुक्राने हैं। तो इन कर्मों का त्याग नहीं करना चाहिए। भगवान आगे अपना मत बताएंगे कि किस कर्म का त्याग कर सकते हैं और किसका नहीं करना चाहिए। ये आगे भगवान ने पूरा अठारहवां अध्याय बिल्कुल जनरल है और श्रीमद भगवद गीता का निचोड़ है। बहुत तरह की बातें भगवान ने अठारहवें अध्याय में बताई हैं।
सात्विक, राजसी, तामसी प्रवृत्तियाँ, ये सब बताए। भगवान ने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं, बहुत बड़ा अध्याय है, अठहत्तर श्लोक हैं इसमें, 78, बहुत बड़ा अध्याय है। तो हम धीरे धीरे करके इसको कोशिश करेंगे आसान शब्दों में समझने की। गुरु भगवान हमारे साथ हैं, गुरु भगवान कराएंगे। मेरी कोई शक्ति सामर्थ्य नहीं है, मुझे जो कुछ भी मैं बोल पाता हूँ कृपा है गुरु की, भगवान की। और जो नहीं बोल पाता मेरा ज्ञान है, मेरी नासमझी है, मेरी कम समझ है, मेरी बालक बुद्धि है, उतना होशियार मैं नहीं हूँ शायद। तो जो भी मैं बता पाता हूँ ये सब कृपा है गुरु की, भगवान की। और जो भी मुझसे कुछ गलतियाँ हो जाती हैं मैं उसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राने हैं, सारी कृपा उन्हीं की है, उन्हीं के कारण आज हम हैं, और नहीं तो हम कुछ नहीं हैं। मैं नाम की कोई चीज़ नहीं है, हम तो ज़ीरो हैं बिल्कुल। सारी कृपा गुरु की है, भगवान की है। गुरु भगवान के अनंत अनंत शुक्राने।